आने वाली साथ अक्टूबर को विश्व कपास दिवस के रूप में मनाये जाने का निर्णई कोटन गुरू की और से स्रीमान मनिश डागाजी ने जो आहवान किया है उसकी मैं सराहना करता हूँ उसको दन्यवाद देता हूँ कपास की खेती और कापड उद्योग पुरातन चीरंतन भारत में उसकी बहुत बड़ी नामना विश्व भर में भारत के उद्योग की रही है कपास उगाने में भारत विश्व में अग्रिम देशों में से येख है गुजरात भी आज कोटन ग्रो और स्टेटों में सबसे आगे वाले राज्यों में उनकी भी गण्ना हो रही है कपास को लेकर हमारे संद तुलसिदास जी ने राम चरित मानस में इनका जिक्र किया है जैसे कपास का फुल उसमें रस नहीं होता है रंग नहीं होता है रूप नहीं होता है ऐसे साधू का चरित्र भी इस कपास के फुल के समान होता है साधू के चरित्र को कपास के फुल के साथ उन्होंने तुलना कि है ऐसे कपास को विश्वक कोटन दिवस के रूप में मनाने का जो प्रयास अवरंगाबाद में स्री कोटन गुरु के द्वारा मनिश डागाजिक कर रहा हैं उनको मैं बदाई देता हूँ और सबको अपिल करता हूँ कि जिन जिन लोगों का उसर मिले वो सब उत्साह भेर इस कोटन दिवस की कपास दिवस की विश्वक कपास दिवस की उस उजहुनी का हिस्सा बने उसके समयलन में भाग ले धन्यवाद आने वाली साथ अक्टूबर को जैसे बताया कि विश्वक पास दिन के रूप में मनाने का स्री मनिश डागा जी ने कोटन गुरू के फम के नाम से अउरंगाबाद में मनाने जा रहे हैं उसी के साथ मुझे बताते हुए बहुत हर्ष हो रहा है कि हमारे आदरनी प्रदान मंत्री जी ने अभी अभी ही देशवासियों को एक अपिल की है कि जो एक ही बार उप्योग में आता है ऐसे प्लास्टिक से हमें दूर रहना चाहिए उसके प्रयोग से हमें बचना चाहिए तो ऐसे SUP जिसको कहते हैं कि एक बार ही यूज में लेने वाले प्लास्टिक से मुक्त रहने की जगा पे जहां ऐसा प्लास्टिक का उपयोग हो रहा है वहां हम कोटन का कपड़े का बेग का पेकिंग मेटरियल का उपयोग करेंगे तो हमारे कोटन उद्योग को भी बल हमारे कोटन ग्रोवर्स किसानों को भी इनसे फाइदा होगा तो यह मुझे लग रहा है कि विश्व कपास्त दिन की उजवनी हमारे प्रदान मंत्री जी की अपील को भी मदद करने वाली सामपरंत एक अच्छी घटेगी ऐसा मेरा मानना है इसी के कारण में मनिश जी को और कोटन गूरुफ हम को अभी नंदन देता हूं